Hello and welcome सभी दोस्तों का। साथियों, रीट शिक्षक भर्ती 2021 के लिए आज हम टेस्ट नंबर 10 हल करेंगे, जिसमें कि Shikshan vidhiyon के 33 प्रश्नों को हल करने वाले हैं। तो देखिए, आज 33 में से मैंने टारगेट ज़्यादा कर रखा है कि भाई आपके 30 क्वेश्चन सही होने चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। कोई सी भी शिक्षक भर्ती हो और यहाँ पर रीट भर्ती में भी दोनों लेवल के लिए कोई सा भी सब्जेक्ट हो, सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है साथियों। तो देखते हैं इस सीरीज को, और इसके पहले भी मैंने पर्यावरण के 30 प्रश्नों का वीडियो अपलोड किया है, तो उसको भी एक बार आप अवश्य देखिएगा। पहला क्वेश्चन है आपके, ये देखिएगा, संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, यह कथन संबंधित है मानसिक विकास से, शारीरिक विकास से, भाषाई विकास से और ध्यान के विकास से। देखो, ज़्यादा टाइम लूंगा नहीं, 33 प्रश्न में ज़्यादा से ज़्यादा 25 मिनट, ठीक है। एक प्रश्न के लिए एक मिनट भी नहीं मिलना है आपको। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है कि भाई संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, यह मानसिक विकास से संबंधित है, क्योंकि संवेदना का संबंध हमारे मस्तिष्क से होता है साथियों। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न संख्या एक में। नेक्स्ट बढ़ेंगे अब हम प्रश्न नंबर दो पर। तो देखते हैं आपके दूसरे क्वेश्चन को, फटाफट रिवीजन है बिल्कुल ये। तो आप यूं मान सकते हो कि बहुत सारे प्रश्न मैंने पहले के भी शामिल किए हैं, ताकि जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है तो वो गलत नहीं होना चाहिए, वो याद भी होना चाहिए आपको। भाषा शिक्षा के अंतर्गत सुनने का अर्थ है ध्वनि संकेतों का श्रवण, बोधपूर्वक सुनना, ध्वनि संकेतों को द्वितीय में बदलना और इनमें से कोई नहीं। तो देखो, भाषा शिक्षा के अंतर्गत सुनने का अर्थ, जब भी हम किसी चीज को सुनते हैं तो इसका अर्थ होता है बोधपूर्वक सुनना, मतलब सुन तो रहे हैं लेकिन बोधपूर्वक मतलब उसको समझ करके। हमें यह भी पता होना चाहिए कि भाई सिर्फ सुनने से ही काम नहीं चलेगा अगर हम उसका अर्थ नहीं समझे तो। तो बोधपूर्वक सुनना ही सुनने का अर्थ लिया होता है साथियों भाषा शिक्षा के अंतर्गत। सेकंड विकल्प आपके दूसरे क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तीन पे आते हैं। उत्प्रेरक प्रेरक से क्या तात्पर्य है? पुनरावृत्ति, प्रस्तुतिकरण, प्रस्तावना, उद्देश्य एवं अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन। तो देखो, उत्प्रेरक प्रेरक किसको कहा जाता है? प्रस्तावना को कहा जाता है साथियों। किसको? प्रस्तावना को ही उत्प्रेरक प्रेरक के नाम से जाना जाता है। जो हम जब दैनिक पाठ योजना के माध्यम से बच्चों को शिक्षण कराते हैं तो जो प्रकरण से संबंधित जो चीज होती है, मतलब प्रस्तावना, जिससे हम प्रकरण पर आते हैं, तो उसको ही उत्प्रेरक प्रेरक के नाम से जाना जाता है। थर्ड विकल्प है तीसरे क्वेश्चन में राइट। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न नंबर चार को। तो आपके चौथा क्वेश्चन, मूल्यांकन शिक्षण का एक अभिन्न अंग है क्योंकि इसके द्वारा शिक्षण की प्रभावशीलता का पता चलता है, अध्यापक का बालकों पर प्रभाव बना रहता है, बालक अनुशासित रहते हैं और इनमें से सभी। तो देखो, मूल्यांकन शिक्षण का एक अभिन्न अंग माना जाता है साथियों, क्योंकि इसके द्वारा क्या होता है, शिक्षण की प्रभावशीलता का पता चलता है। प्रथम विकल्प आपके सही है कि भाई जो बच्चों को हमने सिखाने की कोशिश की है वो कितना प्रभावी रहा है, इसका पता हमें मूल्यांकन से चल ही जाता है। तो प्रथम विकल्प आपके प्रश्न संख्या चार में सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पांच पे आते हैं, तो चलिए देखेंगे पांचवें क्वेश्चन को। निगमन विधि का मार्ग है खोज का, अनुकरण का, खेल का और उदाहरण का। देखिएगा, निगमन विधि एक होती है आगमन विधि। आगमन विधि का मार्ग खोज का होता है, जबकि निगमन विधि का मार्ग अनुकरण का होता है साथियों। तो इसलिए आपके जो अनुकरण वाला विकल्प है दूसरा, वो ही सही आंसर है प्रश्न संख्या पांच में। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर छह को, आपके छठा क्वेश्चन। इकाई विधि का दोष है कौशल अविकसित करना, प्रशिक्षण की विधि होना, कार्मिकता का अभाव और शिक्षण सामग्री का बंटवारा होना। तो देखो इकाई विधि, इकाई विधि का नाम सभी ने सुन रखा होगा। एक इकाई में कई दैनिक पाठ योजनाएं सम्मिलित होती है, अधिकतम छह हो सकती है, कई मतलब यूं नहीं कि दस बीस कर लो, छह, अधिकतम छह दैनिक पाठ योजना एक इकाई में सम्मिलित होती है। लेकिन इसका दोष क्या माना जाता है कि इसमें कार्मिकता का अभाव होता है। लेकिन जिसे इसमें मान लीजिए कि छह पार्ट है एक पुस्तक में, ठीक है, पुस्तक में तो बीस पार्ट है, लेकिन छह पार्ट किसी एक विशेष ज्ञान की ओर इशारा करते हैं, तो उन छह पार्टों की हमने इकाई योजना बना ली। तो फिर वहां पर क्या होगा साथियों, वो कोई पार्ट एक नंबर पे है, कोई चार नंबर पे है, कोई छः नंबर पे है, कोई बारह नंबर पे है, तो फिर उनको अलग अलग पार्टों को हमने जोड़ा है ना, तो फिर उससे क्या क्रम क्रम टूट गया, क्योंकि ये दूसरा तीसरा पार्ट तो पढ़ाया ही नहीं, फिर चौथा पांचवा नहीं पढ़ाया, फिर सातवां आठवां नौवां दसवां ग्यारहवां नहीं पढ़ाया, डायरेक्ट बारहवां पढ़ा रहे हो, तो इससे क्रमिकता का अभाव होता है इकाई विधि में। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात पे आते हैं, सातवां क्वेश्चन, रचनात्मक परीक्षा के लिए कौन सा तरीका सही नहीं है? सत्र परीक्षा, कार्य देना, मौखिक प्रश्न और प्रश्नोत्तरी एवं खेल। तो देखो रचनात्मक परीक्षा जब भी हम बच्चों की लेते हैं तो उसके लिए सत्र परीक्षा के माध्यम से भी, कार्य देकर भी, प्रश्नोत्तरी और खेल के माध्यम से भी आप उनका आकलन कर सकते हो। लेकिन मौखिक प्रश्न में साथियों सिर्फ मौखिक रूप से ही आंसर बताए जाएंगे, इसलिए ये रचनात्मक परीक्षा के लिए उपयोगी नहीं माना जाएगा। तो थर्ड विकल्प आपके सही है प्रश्न सात में। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न नंबर आठ को। मौखिक भाषा के आकलन का सर्वोत्तम तरीका है किताब पढ़ना, अंत्याक्षरी, प्रश्नों के तयशुदा उत्तर देना और अनुभव बांटना व बातचीत। तो देखो मौखिक भाषा के आकलन का, यदि आपको मौखिक भाषा का आकलन करना है तो भाई सर्वोत्तम तरीका क्या रहेगा? अनुभव बांटना व बातचीत करना। क्योंकि साथियों ये सारी औपचारिक चीजें हैं और ये एक अनौपचारिक चीज है, ठीक है। अनौपचारिक का मतलब क्या? अनुभव बांटना, खुद के अंदर के विचारों को बाहर लाया जाएगा, बातचीत करना, तो इससे आपको अच्छी तरह से पता चल जाएगा मौखिक भाषा का। विकल्प नंबर आपका चार सही है आठवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न संख्या नौ को। तो ये रहा आपके प्रश्न नंबर नौ।
प्रगतिवादी सिद्धांतों पर आधारित विधि नहीं विधि मानी जाती है। समस्या समाधान विधि, व्याख्यान विधि, तुलना विधि और इनमें से कोई नहीं। तो प्रगतिवादी सिद्धांत का सीधा मतलब है वह विधि जो कि बाल केंद्रित हो, प्रगतिवादी सिद्धांत के अंतर्गत आ जाती है। तो यहाँ पर जो आपके जो समस्या समाधान विधि है ये प्रगतिवादी सिद्धांतों पर आधारित विधि होती है। प्रथम विकल्प आपके नौवे क्वेश्चन में सही है, बाकी व्याख्यान और तुलना विधि प्रगतिवादी सिद्धांतों पर आधारित नहीं होते हैं साथियों। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर दस पे आते हैं। आपके दसवां क्वेश्चन है, आत्मीकरण के पश्चात अर्थ ग्रहण में सहायता की दृष्टि से कौन सा वाचन उपयुक्त है? अनुकरण वाचन, संवेद वाचन, मौन वाचन और आदर्श वाचन। तो आत्मीकरण बच्चों को करवा दिया आपने, अब उसके बाद में आपको अर्थ ग्रहण में सहायता की दृष्टि से, मतलब कि भाई जो पाठ है उसको और अच्छी तरह से बालक समझे, तो इसकी दृष्टि से हमें मौन वाचन करवाना चाहिए। मतलब बच्चों से कहना चाहिए कि भाई एक बार आप मौन वाचन कीजिए, मन ही मन इस पाठ को वापस पढ़िए साथियों। तो थर्ड विकल्प आपके सही है प्रश्न दस में। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न संख्या ग्यारह को, ठीक है। तो चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ। सुकरात का शिक्षण आव्यूह है प्रदर्शन, प्रश्नोत्तर, प्रवचन और व्याख्यान। शिक्षण आव्यूह मतलब शिक्षण विधि। तो सुकरात के द्वारा इनमें से कौन सी विधि दी गई है साथियों? वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार मैं इस क्वेश्चन को पूछ चुका हूं आपसे और यहां पर भी इसलिए लाया हूं क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। सुकरात का शिक्षण आव्यूह कौन सा है? प्रश्नोत्तर। विकल्प नंबर आपका दो सही है साथियों, प्रश्न संख्या ग्यारह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह पे आते हैं। तो ये रहा आपके बारहवां क्वेश्चन। शाकीय अभिकर्मित अनुदेशन विधि के जनक कौन है? बी एफ स्किनर है, नॉर्मन एन क्राउडर है, थॉमस एफ गिलबर्ट है और थॉर्नडाइक है। तो मित्रों रेखीय, शाकीय, अवरोही और आरोही ये चार प्रकार के अभिकर्मित अनुदेशन होते हैं, जिसमें शाकीय अभिकर्मित अनुदेशन विधि के जनक नॉर्मन एन क्राउडर है साथियों। विकल्प नंबर आपका जो दो है वो सही आंसर है, जबकि रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन विधि के जनक कौन होते हैं? B F Skinner. तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेरह पे, तेरहवें क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपके प्रश्न नंबर तेरह। भाषा है ध्वनि संकेतों का व्यवहार, विचारों के आदान प्रदान करने का माध्यम, आत्मा की अध्वन्यात्मक बातचीत, उच्चारण अवयवों से उच्चारित यादृच्छिक ध्वनि की व्यवस्था। तो देखो भाषा, भाषा क्या है साथियों? विचारों के आदान प्रदान करने के माध्यम को ही हम भाषा कहते हैं, जिसमें अपने खुद के विचारों को, देखो विचारों का आदान प्रदान हम कई प्रकार से कर सकते हैं, जैसे मौखिक रूप से कर सकते हैं, लिखित रूप से कर सकते हैं, सांकेतिक रूप से कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम विचारों का आदान प्रदान करते हैं, ये सभी फिर भाषा होती है। सेकंड विकल्प आपके तेरहवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह पे आएंगे। ये रहा आपके प्रश्न नंबर चौदह।
विभेदकारिता वह गुण है जिससे किसी प्रश्न का उत्तर प्रत्येक विद्यार्थी का समान होता है। प्रत्येक विद्यार्थी व्यक्तिगत योग्यता के आधार पर भिन्न भिन्न उत्तर देता है, जिससे विद्यार्थियों का वर्गीकरण आसानी से हो जाता है। उत्तर की अशुद्धता को पहचानने में मदद करता है। सभी औसत व प्रतिभाशाली विद्यार्थियों का उत्तर एक समान होता है। तो देखो विभेदकारिता, विभेदकारिता मतलब होता है वह गुण जो कि सामान्य मंदबुद्धि, प्रतिभाशाली और अन्य भी प्रकार के जो बालक है उनमें अंतर करे। तो इसमें विकल्प नंबर आपका दो सही है कि भाई प्रत्येक विद्यार्थी व्यक्तिगत योग्यता के आधार पर भिन्न भिन्न उत्तर देता है, जिससे विद्यार्थियों का वर्गीकरण आसानी से हो जाता है। इसको ही हम विभेदकारिता कहेंगे साथियों। सेकंड विकल्प चौदहवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह पे आएंगे। निम्न में से कौन सा भाषाई कौशल नहीं है? लिखना, पढ़ना, सुनाना, बोलना। तो साथियों भाषाई कौशलों की संख्या होती है चार, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। लेकिन यहाँ सुनाना एक जो तीसरा विकल्प है, ऐसा कोई भाषाई कौशल नहीं होता है। तो थर्ड विकल्प आपके सही रहेगा प्रश्न नंबर पंद्रह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह को देखेंगे। तो ये रहा आपके सोलहवां क्वेश्चन। कमजोर छात्रों के पिछड़े स्तर का पता लगाने के लिए, पिछड़े स्तर का, ठीक है, कौन सी परीक्षा आयोजित करवाई जाती है? उपचारात्मक परीक्षण, नैदानिक परीक्षण, वस्तुनिष्ठ परीक्षण, इनमें से कोई नहीं। तो देखो जो कमजोर बालक होता है उसके पिछड़े स्तर का यदि आपको पता लगाना है तो फिर हम वहां पर नैदानिक परीक्षण करते हैं और उस पिछड़ेपन को दूर करने के लिए हम उपचारात्मक परीक्षण करते हैं। तो विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न सोलह में। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर सत्रह को। ये रहा आपके प्रश्न नंबर सत्रह। शब्द भंडार में वृद्धि करने की प्रमुख विधि कौन सी है? एकालाप, संलाप, विलाप और वार्तालाप। तो देखो यदि आपको शब्द भंडार में वृद्धि करनी है तो एकालाप, संलाप, विलाप ये तो अलग ही होते हैं। वार्तालाप करना चाहिए। वार्तालाप मतलब विचारों का आदान प्रदान जिसमें आप करते हो, भाषा एक तरह से वार्तालाप वही होता है। विकल्प नंबर आपका चार सही है साथियों प्रश्न नंबर सत्रह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर अट्ठारह को देखेंगे। मूल्यांकन का सबसे अधिक प्रभावी पक्ष है बच्चों की गलतियों को रेखांकित करना, पास फेल के लिए आधार बनाना, बच्चों के सीखने एवं सिखाने के अवसर तलाश करना, धीमी गति से सीखने वाले बच्चे या होशियार बच्चे का नाम देना। तो देखो सबसे अधिक प्रभावी पक्ष मूल्यांकन का क्या माना जाएगा इन चारों विकल्पों में से? तो राइट आंसर है आपके विकल्प नंबर तीन, बच्चों के सीखने एवं सिखाने के अवसर तलाश करना ही मूल्यांकन का सबसे अधिक प्रभावी पक्ष होता है कि बच्चे सीखते कैसे हैं, उनको किस प्रकार से हम अच्छे से और सिखा सकते हैं, इसीलिए मूल्यांकन किया जाता है साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर उन्नीस पे आते हैं। निम्न में से कौन सा द्वितीय भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? सीखने की क्षमता के अनुरूप लिखने की क्षमता का विकास, विभिन्न क्षेत्रों स्थितियों में हिंदी की विभिन्न प्रयुक्तियों को समझने की योग्यता का विकास, हिंदी के व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करना, दैनिक जीवन में हिंदी में समझने की योग्यता का विकास। तो देख लीजिए अच्छी तरह से विकल्पों को कि भाई द्वितीय भाषा शिक्षण का इनमें से कौन सा उद्देश्य नहीं है। उन्नीसवें क्वेश्चन में राइट आंसर है साथियों विकल्प नंबर तीन। देखो हिंदी के व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करना मतलब रटने वाली चीज है ये, तो रटना कभी भी नहीं सिखाया जाता है, इसलिए आपके जो थर्ड विकल्प है ये द्वितीय भाषा शिक्षण के उद्देश्यों में नहीं आता है साथियों। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर बीस पे आएंगे। आपके बीसवां क्वेश्चन है, कक्षा शिक्षण के दौरान निम्न में से कौन सा क्रियाकलाप श्रवण कौशल के विकास के लिए उपयुक्त नहीं है? बाल गीतों का सामूहिक वाचन कराना, कहानी कथन करना, वाद विवाद प्रतियोगिता कराना और निबंध प्रतियोगिताएं कराना। तो साथियों प्रश्न संख्या 20 को देख लीजिएगा और राइट आंसर का चयन कर लीजिएगा साथियों। तो देख लेते हैं बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर, निबंध प्रतियोगिताएं। साथियों निबंध प्रतियोगिता कराकर आप श्रवण कौशल कैसे विकसित करोगे, क्योंकि निबंध में तो लिखा जाता है साथियों, और लिखने में तो लेखन कौशल होगा, श्रवण कौशल कैसे विकसित होगा, इसलिए चौथा विकल्प आपके प्रश्न बीस में सही है। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर इक्कीस पे आते हैं। अब आपके इक्कीसवां क्वेश्चन है मित्रों, रचना शिक्षण में कैसे बढ़ना चाहिए? जटिल से सरल की ओर बढ़ना चाहिए, स्थूल से सूक्ष्म की ओर बढ़ना चाहिए, ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ना चाहिए और इनमें से कोई भी नहीं। तो देखो रचना शिक्षण में हमेशा हमें ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ना चाहिए। ज्ञात से अज्ञात की ओर मतलब जिन चीज़ों को हम जानते हैं पहले वो पढ़ाए बच्चों को, जो मतलब हम क्या जो बच्चे जानते हैं ना, फिर धीरे धीरे इस तरफ ले जाए कि भाई जो चीज़ें वो नहीं जानते हैं, तो ज्ञात से अज्ञात की ओर हमें रचना शिक्षण में और अन्य शिक्षण में भी बढ़ना चाहिए। विकल्प नंबर आपका तीन सही है बीसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर इक्कीस पे आते हैं। तो चलिए इक्कीसवें क्वेश्चन को देख लेंगे। आपके प्रश्न संख्या इक्कीस, गणित शिक्षण की आगमन विधि का दोष है, रटने की प्रवृत्ति को बढ़ावा देती है ये विधि, प्रारंभिक कक्षाओं के शिक्षण के लिए उपयोगी नहीं है, लंबी एवं थकाने वाली विधि है और अमनोवैज्ञानिक विधि है। तो देखो राइट आंसर क्या रहेगा आपके विकल्प नंबर पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, इनमें से थर्ड विकल्प सही है साथियों। लंबी एवं थकाने वाली विधि है, ये एक आगमन विधि का दोष होता है। बाकी अमनोवैज्ञानिक नहीं है, मनोवैज्ञानिक विधि है। प्रारंभिक कक्षाओं के लिए उपयोगी विधि माना जाता है, ये भी गलत है। रटने की प्रवृत्ति को बढ़ावा देती है, गलत बात है, नहीं देती है साथियों, ये तो रटकर सीखने पर तो निगमन विधि बल देती है, आगमन थोड़ी देती है, इसलिए आपके ओनली थर्ड विकल्प ही इसका दोष है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बाईस को देखेंगे। तो आपके बाईसवां क्वेश्चन है, अध्यापक का सच्चा साथी कहा जाता है। नॉर्मल क्वेश्चन है, सभी को पता होना चाहिए कि भाई अध्यापक का सच्चा साथी पुस्तक, पाठ्यक्रम, टेलीविजन या श्यामपट्ट। तो किसको कहा जाएगा? श्यामपट्ट को अध्यापक का सच्चा साथी कहा जाता है साथियों, क्योंकि आपने देखा होगा कि सर्वाधिक इसी का उपयोग करता है एक अध्यापक कक्षा शिक्षण में बच्चों को पढ़ाने के दौरान। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर ट्वेंटी थ्री पे आते हैं, आपके तेईसवां क्वेश्चन, एक शिक्षक प्रधान विधि में हम किस विधि को सम्मिलित करेंगे? व्याख्यान विधि को, प्रयोजना विधि को, प्रयोगशाला विधि को और निरीक्षण, निरीक्षित अध्ययन विधि को। तो देखिएगा, शिक्षक प्रधान विधि मतलब किस विधि को सम्मिलित करेंगे जिसमें शिक्षक ज़्यादा एक्टिव रहता है तो वो शिक्षक प्रधान विधि होती है। तो यहाँ पर व्याख्यान विधि जो है ये एक शिक्षक प्रधान विधि है। प्रयोजना, प्रयोगशाला और निरीक्षित निरीक्षित अध्ययन विधि, ये तीनों ही बाल केंद्रित विधियां होती है साथियों। तो 23 में आपके प्रथम विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 24 पे आते हैं। ये रहा आपके चौबीसवां क्वेश्चन, योजना विधि का जन्मदाता इनमें से कौन है? H C Morrison, John Dewey, Herbart और गार्डनर। तो देखो, योजना विधि का जन्मदाता किसको माना जाता है? अब यहाँ पर किलपैट्रिक तो आपके विकल्प में ही नहीं है, तो फिर हम क्या करेंगे? राइट आंसर जॉन ड्यूवी करेंगे, क्योंकि जॉन ड्यूवी की प्रयोजनवादी विचारधारा पर ही आधारित योजना विधि होती है साथियों, इसलिए सेकंड विकल्प 24 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 25 पे आते हैं। तो आपके 25वां क्वेश्चन ये रहा, जे एफ हर्बर्ट ने जे एफ हर्बर्ट ने पाठ योजना के निर्माण हेतु कितने सिद्धांत दिए? दो सिद्धांत, तीन सिद्धांत, चार सिद्धांत और पांच सिद्धांत। तो देखो, जॉन जे एफ हर्बर्ट के द्वारा, जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट के द्वारा पाठ योजना के निर्माण हेतु चार सिद्धांत दिए गए थे और इन चार सिद्धांतों के आधार पर इनके जो शिष्य थे साथियों, जिलर, राइन, हर्बर्ट स्पेंसर, इन्होंने पांच पद निर्माण किए। कितने पदों का निर्माण किया? पांच पदों का। जिस इसलिए वो जो पांच पदों से जो पाठ योजना बनाई उसको हर्बर्ट की पंचपदी के नाम से जाना जाता है। तो थर्ड विकल्प 25 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 26 पे आते हैं। पाठ्यचर्या संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया का सार है, यह कथन किसका है? क्रो एंड क्रो का, मुनरो का, रिस्क का और फ्रोबेल का। तो पाठ्यचर्या के संबंध में ये कथन जो कहा गया है कि भाई संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया का सार है, किसने कहा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छी तरह से याद रखिएगा इस क्वेश्चन को साथियों। तो, तो साथियों छब्बीसवें क्वेश्चन में जो राइट आंसर है वो रहेगा आपके फ्रोबेल। फ्रोबेल के द्वारा ही पाठ्यचर्या से संबंधित ये कथन कहा गया है। तो ओनली फोर्थ विकल्प आपके सही है प्रश्न नंबर 26 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 27 पे आते हैं। तो आपके सत्ताईसवां क्वेश्चन, किस सहायक सामग्री का प्रयोग वस्तुओं के तुलनात्मक अध्ययन हेतु किया जाता है? फ्लेनल बोर्ड का, ओवरहेड प्रोजेक्टर का, ग्लोब का और ग्राफ का। तो देखो, तुलनात्मक अध्ययन आपको करना है, तुलनात्मक एक रूप एक से दूसरे में आपको यदि तुलना करना है साथियों, तो इसके लिए फिर हम ग्राफ का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? ग्राफ का। जैसे मान लीजिए ये एक ग्राफ है, अब इसमें और एक और ग्राफ बनाया इसमें, अब इन दोनों में हम भारत की जनसंख्या का 2011 और 2021 का तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं बड़े आराम से। सबसे सरल होता है इससे विकल्प नंबर दो सही है, तुलनात्मक अध्ययन करना सबसे सरल होता है। तो विकल्प नंबर दो क्या विकल्प नंबर चार सही है, सॉरी प्रश्न नंबर ट्वेंटी सेवन में। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न संख्या ट्वेंटी एट को, तो आपके ट्वेंटी एट अट्ठाईसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, निम्न में से कंप्यूटर का एक कठोर उपागम कौन सा है? विंडोज, प्रिंटर, एक्सेल और पावर पॉइंट। तो देखो कठोर उपागम और एक होता है मृदुल उपागम। तो कठोर उपागम में मशीनें आती है और मृदुल उपागम में सॉफ्टवेयर आते हैं साथियों। कठोर उपागम में मशीन आ रही है तो मशीन क्या है यहाँ पर? प्रिंटर है, इसलिए सेकंड विकल्प आपके कठोर उपागम का उदाहरण है। विंडोज, एक्सेल, पावर पॉइंट ये तीनों मृदुल उपागम के उदाहरण है। तो आपके सेकंड विकल्प ही 28 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 29 पे आते हैं, तो ये देखिएगा उनतीसवां क्वेश्चन, एक छात्र कविता का सस्वर वाचन करता है, यह किस उद्देश्य की पूर्ति को दर्शाता है? ज्ञान, अवबोध, कौशल और अभिरुचि। 29 में राइट आंसर बताइएगा साथियों। तो उनतीसवें क्वेश्चन में जो राइट आंसर है कि अगर कोई छात्र कविता का सस्वर वाचन करता है तो मतलब वह एक कौशल के अंतर्गत आएगा साथियों। क्या है फिर वो? कौशलात्मक उद्देश्य की पूर्ति हो रही है। थर्ड विकल्प सही है आपके प्रश्न नंबर 29 में। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न संख्या 30 को। तो आपके तीसवां क्वेश्चन, किस अभिकर्मित अनुदेशन में मंद बुद्धि बालक ही रुचि लेते हैं? रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन में, शाखीय अभिकर्मित अनुदेशन में, मैथमेटिक्स अभिकर्मित अनुदेशन में और अवरोही अभिकर्मित अनुदेशन में। तो साथियों मंद बुद्धि बालक ही जिसमें रुचि ले, ऐसे अभिकर्मित अनुदेशन को हम रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन के नाम से जानते हैं। इस रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन को बाह्य अभिकर्मित अनुदेशन भी कहा जाता है और ये बी एफ स्किनर के द्वारा दिया गया था साथियों, जिसमें छोटे-छोटे पदों के माध्यम से बच्चों को शिक्षण करवाया जाता है। इसलिए प्रथम विकल्प ही तीसवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर इकतीस। लेकिन वीडियो अच्छा लगे तो यार वीडियो को एक लाइक तो करिएगा ही और वीडियो को शेयर करके आप हमें हमारी हेल्प कर सकते हो। चैनल पर नए हो, चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा साथियों। प्रश्न नंबर इकतीस पे आते हैं आपके इकतीसवां क्वेश्चन, अनुवाद करना किस उद्देश्य से संबंधित है? ज्ञान, अवबोध, ज्ञानोपयोग और कौशल। तो देखो जब भी हम अनुवाद करते हैं, अनुवाद करना तो साथियों ये ज्ञान से संबंधित रहेगा, अवबोध से, ज्ञानोपयोग से, कौशल से। कौन सा विकल्प आपके इकतीसवें क्वेश्चन में सही है? तो जब भी हम किसी चीज का अनुवाद करते हैं तो उसका संबंध होता है साथियों अवबोधात्मक उद्देश्य से। सेकंड विकल्प आपके प्रश्न संख्या 31 में सही है। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर 32 को। तो चलिए बत्तीसवें क्वेश्चन को, देख लेते हैं जो कि आपके सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। तो ये जो फटाफट रिवीजन आपके करवाया गया है तो इसके लिए आप बिल्कुल कमेंट करके जाए कि भाई तीस क्वेश्चन आपसे हुए या नहीं, इस जरूर बता करके जाए साथियों। विज्ञान किट में कुल सामग्रियों की संख्या होती है बाईस होती है, पैंतालीस होती है, एक सौ चालीस होती है या सिक्सटी सेवन होती है। तो विज्ञान किट का जो निर्माण है साथियों, जो एस I R T राज्य स्तर पर करती है, एन सी आर टी राष्ट्रीय स्तर पर करती है और इसमें कुल सामग्रियों की संख्या 45, 45 होती है। विज्ञान से संबंधित सामग्रियां होती है। विकल्प नंबर आपका दो सही है 32 में। अब नेक्स्ट प्रश्न नंबर 33 को देखेंगे तो आज का अंतिम क्वेश्चन है तैंतीसवां प्रश्न। वीडियो अच्छा लगे तो वापस कह रहा हूं कि लाइक जरूर कर दीजिएगा। निम्न में से कौन सा विषय विज्ञान विषयों के आधार विषयों के रूप में माना जाता है? हिंदी, अंग्रेजी, गणित और सामाजिक विज्ञान। तो देखो विज्ञान का आधार विषय कौन सा है? गणित है। कौन सा है? गणित है। विज्ञान और गणित को एक दूसरे का आधार विषय माना जाता है। थर्ड विकल्प आपके तैंतीसवें क्वेश्चन में सही है। तो ये था आज का वीडियो भाई, कैसा लगा हमें जरूर बता करके जाए। मिलते हैं अब अगले वीडियो में। बिल्कुल अब आपके रेगुलर हो सकता है किसी च-, किसी दिन चार वीडियो मिले, किसी दिन पांच वीडियो मिले, क्योंकि फटाफट रिवीजन अब हम करने वाले हैं। अब आपके पास चालीस दिन ये जो बचे हुए हैं इसमें फुल रिवीजन होगा, फुल ही होगा साथियों। कम समय में अधिक क्वेश्चन लेकर के आऊंगा, ज़्यादा टाइम लूंगा नहीं। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।